हर वर्ष की भार्ती इस वर्ष भी मार्ष महीने में विश्व निद्रा दिवस की पूर संध्या पर विश्व निद्रा दिवस M.D. Chess Dr. नदीम अर्शद द्वारा प्रेस वारता किया गया इस समन्द में Dr. नदीम अर्शद ने बताया कि परतिवर्ष विश्व निद्रा दि इवेंट में जिस स्लीप नींद ऐं स्लीप १िसारडर के बारे में विस्टर जानकारी देना है विस्तित कुझ 땊 हांःब हमारे स्वास पर कितना दॡब धर इस इसके लिए जाग रूप करना है इस समंद में गोर कपु權 संधाता पर-धर बात करते रह guilt मेरा नम डाक्टर नदीमर्षद ने कहा यानि विश्व निद्रा दीवस मनाए जाएगा इसका उद्देश है कि मनिश को श्रीप के बारे में पब्लीक को पताना कि स्लीप और स्लीप डिसाड़स आदमी के लिए क्या फायदे मन्द है क्या नुकसान दे है आदमी को कितनी स्लीप लेना चाहिए कितना सोना चाहिए और अगर रिगुलर स्लीप नहीं लेगा उसकी कॉन्डिटी और क्वालिटी दोनों इंपॉर्टेंट है तो आगे चलके उसके बहुत सी बीमारें हो जाती है सबसे इंपॉर्टेंट स्लीप डिसाड़स जो आज कर देखने को मिल ला है वो स्लीप अप्निया सिंडू मिल ला उसमें क्या होता है मरीज इसकी रात में सोते सोते सांस रुख जाती है सांस रुख जाने से उसके आक्सिजन जो है jur seinem कम हो जाता है और जिससे उसकी नीत खुल जाती है मरीज को सुबा पता भी नहीं चलता है कि वो कितनी बार उसकी नीद खुली ये अक्सर देखा गया है कि मरीज को पूरे जवान लो 6-7 घंटा सोता है तो कड़ी परे 90-90-80-100-100 बार नीद कुछ सेकंड के लिए नीद रुख जाने का मतलब होता है 10 सेकंड का अगर नीद रुखती है उसको हम लोग एपनिया कहते है सेकंड के लिए सांस उसकी रुख जाती है तो ये जो बीच बीच में नीद तूटती है जिसके वज़े से मरीज को डे टाइम स्लीपनेस या दिन में उसको हमेशा नीद लगी रहती है अगर मरीज को दिन में नीद लगी रहेगी तो इसको जा तो ठीक से काम कर पाएगा अगर वो गाड़ी ये मुट साकिल चला रहा है या वहकिल चला रहा है तो एक्सिनन होने के चांसे बढ़ जाते है और इससे आगे चलके जिसे हाईपरटेंशन हो कार्डियक वेस्कुलर डिजीज हो या हिबिपिलीजिया या लकवा जिसे कहते हैं पैलिसिज वो भी हो जाती है तो ये उससे मरीज की जो है वो जान का खत्रा बना रहता है तो ये एक बहुत इंपार्टेंट सिलिप डिसार्डर है जो करीब औरतों में 2% और मर्द में 4% पाए जाता है और इसका जो है अगर सबसे पहले इसकी जाच जरूरी है लेकिन जाच के लिए मरीज को मालूम होना चाहिए कि भाई हम कोई बिमारी है की नहीं तो इसकी पहचान के लिए कि मरीज को अक्सर दिन में नीद आती रहेगी हमेशा वो नीद में रहेगा और बात करते करते पेपर पढ़ते पढ़ते वो सो जाएगा और इसको अक्सर मरीजों को जब जगाना पढ़ता है बैठे बैठे सो गए बात करते करते सो गए तो यह सबसे important है कि इसको कहते है डे टाइम sleepness यानि दिन में भी अक्सर सो जाना और दूसरे रात में जब सोएगा तो खराटे लेना खराटा भी इसका sleep apnea का एक बहुत बाड़ा symptom या या एक लक्षरल है तो अगर मरीज को खराटे आते हैं और बीन में अक्सर नीद लगी रहती है और सोक उठने के बाद वो फ्रिश महसूस नहीं करता सर में दरद रहती आनीजिनेस रहता है तो समझ जाए उसको sleep yeah sleep disorders की बीमारी है sleep apnea भी हो सकती है इस पंदा तारी को जो है इसका उद्देश यही है कि इस बीमारी के बारे में जाग जिससे sleep apnea syndrome जिसमें रात में नीद रुख जाती है सांस उसकी या नीद खुल जाती है उसकी जांश हो जाती है जब यह पता लग जाता है है मरीज sleep apnea syndrome से ग्रेसिद है तो इसको हम इसकी इफचार करते है इसका सबसे common treatment जो बहुत अच्छा treatment है वो हम लोग कहते हैं c-pap continuous positive bear way pressure तो यह instrument हो जा है जिसके वज़े से मरीज को रात में मास के जरीए लगा के सोने को बता दिया जाता है उससे मरीज को आराम से नीद आती है ना उसकी रात में नीद खुलती है ना उसकी सांस भी रुखती है जिससे वो सुबा उठता है तो तरोताजा महसूस करता है ना विश निदा दिवस ही मनाय जाता है यह मार्च में यह तभी मनाय जाता है जब दिन और रात करी परी बराबर होने लगते हैं जैसे 22 मार्च के आसपास दिन और रात बिलकुल बरा बरा घंटे के होते है उसका पहला फराइडे है वो इसको फिक्स कर दिया गया है इसको कहत लगे कि ये sleep या sleep deciders क्या होते हैं इसलिप ना सोने से अच्छी नीद ना लेने से क्या क्या बीमानिय उत्पन हो जाती है और क्या क्या उसके बीमानिय से उसके शरीर पर उसकी आई यू पर क्या क्या असर पड़ता है अगर मरीज को नामली देखा गया है कि जो वेस्क लोग ह उसको 6-7 घंटे नीद की जववत पलती है और बच्चों में और जादा नीद जववत की पलती है अगर मरीज ठीक से नीद नहीं लेगा तो वो देखने में फिरिश नहीं लगेगा और अपने को अच्छा मैसूस नहीं करेगा इसलिए कहते हैं अच्छी नीद जो है बहु उट जाती है मरीज को पता नहीं लगता ये तो उसके घर वाले जो बगल में सोते हुवत बताते हैं अरे इसकी तो कुछ सेकंट ले नीद रुख गई सांसी रुख गई जगाना पड़ा कि क्या हो गया मर तो नहीं गया मरीज तो वो सांस रुख जाना ही अपनिया होता है और ये घंटे में पचास बार साथ बार क्या बार होती है तो ये रेगुलर जो सीफ ठूटती रहती है तो सांस रुख मरीज को नहीं मिलती है जब सांस रुख नहीं मिलेगी तो मरीज क्या होगा दिन में सोता रहेगा उसको हेड़ेक होगा अदब से चिचचरापन होगा स वाँ उसका अच्छा quality of life जो कहते हैं वो नहीं अच्छी होगी वो bad quality of life होगी तो इसके ये लक्षण होगे और इसकी treatment हम अपने बता जिया जब इसको पता लग जाए कि ये लक्षण है तो डाक्टर से दिखा ले और इसकी एक जाच होती है उसको हम लोग क्या कहते है पाली स combatrice रात में लगा दिया जाता है सुबह उठते ही उसको निकाल दिया जाता है जो instrument बादे जाते हैं उससे combatrice जाच हो जाती ही पता लग जाती है कि मरीज को जो है कितनी बार सांस उक रही है और कितनी बार उसके oxygen की कमी हो रही है अगर देखा गया है पांच जीरो से पांच एक घंटे में less than five तो सब मरीजों नार्मल आनमी को भी सांस रुकती है लेकि उससे नुकसान नहीं होता लेकिन पांच से जादा है पांच से अगर पंदरा है तो माइल करते हैं माइल सिली पैपनिया है और पंदरा से तीस है तो माडरेट है और तीस से जादा तो सीवियर ह खतनाक है इसके लिए टीटमेंट के आवशकता होती है सबसे कामन टीटमेंट होता है इस्टुमेंट जिसका नाम है सीपैप ये मरीज को मास के जरीए लगा दिया जाता है इससे मरीज लगा के सोता है जिससे ये प्रेशर से इसकी जो सांस की नली है वो चिपकती नहीं जि इसके वैसे सांस रुकती नहीं, और जब सांस नहीं रुकेगी, तो आक्सीजन की कमी भी नहीं होगी, वो आराम से सांसलिप ले सकेगा, यह इसका treatment है, पूरे वर्ड में यह treatment चलना है.